हाय एवरीवन, स्वागत है आपका अपने एप्लीकेशन साथ ही साथ अपने यूट्यूब चैनल CRAZY POLYTECHNIC पे। हम उम्मीद करते हैं आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो आज हम लोग Energy Audit में Energy Flow Diagram या Sankey Diagram के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो ये सेशन छोटा होगा, मज़ेदार होगा और इम्पोर्टेंट होगा, क्योंकि डायरेक्टली आपके एग्जाम में ये टॉपिक पूछे जा सकते हैं, क्योंकि इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो डायरेक्टली हम लोग आते हैं Energy Flow Diagram में। तो आपको पता तो चल ही रहा होगा Energy Flow Diagram मतलब एनर्जी का जो फ्लो होगा उसको जो हम लोग डायग्रामेटिकली मतलब पिक्टोरियल फॉर्म में जो रिप्रेजेंटेशन करेंगे उसको हम लोग कहते हैं Energy Flow Diagram. क्या बोले, नाम से क्लियर हो रहा होगा, Energy Flow Diagram मतलब क्या हुआ कि एनर्जी का फ्लो जिसको कि हम लोग ग्राफिकली रिप्रेजेंट करते हैं या डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट करते हैं उसको हम लोग कहते हैं Energy Flow Diagram. इसमें क्या होगा कि एनर्जी का आप प्रोडक्शन कैसे कर रहे हैं, कितना एनर्जी का आप प्रोड्यूस कर रहे हैं, कितना एनर्जी आप प्रोड्यूस कर रहे हैं, उसका ट्रांसफॉर्मेशन कैसे कैसे हो रहा है और उस ट्रांसफॉर्मेशन में कितना एनर्जी का लॉसेस हो रहा है, कितना एनर्जी आप यूटिलाइज कर पा रहे हैं, उसका हम लोग एक पिक्टोरियल व्यू दिखाएंगे। एक पूरा पिक्चर के थ्रू, एक ग्राफिक, ये एक ग्राफ के थ्रू हम लोग कंप्लीट इसका रिप्रेजेंटेशन करेंगे, वो हमारा कहलाता है energy flow diagram. I think आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। फिर कहिएगा सर Sankey Diagram क्या है, तो Sankey Diagram एक तरह का Energy Flow Diagram है, या Energy Flow Diagram ही एक तरह से ये Sankey Diagram है। सैंके एक व्यक्ति का नाम है जिन्होंने पहली बार हमारा स्टीम इंजन के इफिशियंसी के लिए एक एनर्जी डायग्राम को वो बनाकर दिखाया था 1898 में, इसीलिए इस डायग्राम को, उस डायग्राम का नाम दिया गया था Sankey Diagram. समझ गए, ये भी हमारा क्या था, तो Energy Flow Diagram ही था। ठीक है, अब यहाँ पर कुछ पॉइंट लिखे हैं उसको हम डिस्कस करते हैं। देखिए क्या कहता है कि energy flow diagram are used to show, energy flow diagram का उपयोग करते हैं show energy and energy transformation visually and quantitatively. क्या कहा, Energy Flow Diagram क्या है, तो ये हमारा शो करता है एनर्जी के फ्लो का, एनर्जी के ट्रांसफॉर्मेशन का, कैसे विजुअली, मतलब विजुअली मतलब क्या, डायग्रामेटिकली मतलब जिसको कि आप देख सकते हैं, मतलब बिना मतलब एक तरह से थ्योरी को बिना पढ़े हुए सिर्फ फिगर से आप समझ सकते हैं। तो विजुअली एंड क्वांटिटेटिवली मतलब क्या, क्वांटिटी मतलब क्वांटिटी के साथ, मतलब वो इस तरीके से रिप्रेजेंट होता है ग्राफ में, इस तरीके से उसका एक डायग्राम से हम उसको रिप्रेजेंट करते हैं, जिसमें कि वो जो हमारा है वो कंप्लीट उसके बारे में इंफॉर्मेशन दे देता है कि हमारा एनर्जी का ट्रांसफॉर्मेशन ऐसे हुआ और पहले जो एनर्जी था उसका इतना अमाउंट हमारा दूसरे एनर्जी में ट्रांसफॉर्म हुआ। जैसे आपको यहाँ पर एक एग्जाम्पल है, पहले उस एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। जैसे ये देखिए हमारा नेचुरल गैस है, नेचुरल गैस को जब हम लोग बर्न किए तो हमारा एनर्जी यहाँ पर लिखा हुआ है कितना, 1000 मेगावाट वन थाउजेंड मेगावाट ओवरऑल ये है, इतना एनर्जी हमारा इस नेचुरल गैस को बर्न किए तो इतना एनर्जी हमको मिल रहा था। इस एनर्जी का ट्रांसफॉर्मेशन हीट अप में हुआ, हीट हुआ कितना, हीट में कन्वर्ट कितना हुआ, तो ये पाँच सौ तिहत्तर, पाँच सौ तिहत्तर एम डब्ल्यू एच मेगावाट हमारा इसमें हुआ, और हमारा 330 मेगावाट जो है वो पावर सप्लाई में हुआ, और अंठानवे मेगावाट हमारा लॉसेस में हुआ। तो ये देखिए, क्या इसमें हमको पूरा थ्योरी पूरा पढ़ना पड़ा, नहीं पढ़ना पड़ा, सिर्फ ये फिगर से आप समझ सकते हैं कि नेचुरल गैस को जलाएं, जलाने के बाद हमारा जो उससे एनर्जी निकला वो हमारा 1000 मेगावाट था, उसमें से कुछ एनर्जी जो ट्रांसफॉर्म हुआ हीट में वो हमारा 573 मेगावाट था। देखिए ये क्या है, सब इसका मोटाई देखिएगा, इसका थिकनेस जो है वो इसका क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करता है, ये कितना मोटा है, ज़्यादा मोटा है कि नहीं, इन तीनों के मोटाई से देखिए इसका मोटाई ज़्यादा है, क्योंकि इसका वैल्यू ज़्यादा है इसलिए ये ज़्यादा मोटा हम इसको रिप्रेजेंट किए हैं। अब देखिए यहाँ पर जो इसका ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, पहला ट्रांसफॉर्मेशन हीट के फॉर्म में हुआ, दूसरा हमारा सप्लाई के फॉर्म में हुआ और तीसरा हमारा लॉसेस के फॉर्म में हुआ है। हीट के फॉर्म में जो ट्रांसफॉर्मेशन हुआ वो पावर सप्लाई के फॉर्म से ज़्यादा है, तो इसका देखिए मोटाई कितना है, थिकनेस क्या है, ज़्यादा है। तो हीट का ट्रांसफॉर्मेशन हमारा पाँच सौ तिहत्तर मेगावाट में हुआ, पावर का सप्लाई हमारा तीन सौ एम डब्ल्यू एच हुआ, तीन सौ तीस एम डब्ल्यू एच हुआ और अंठानवे हमारा जो है वो लॉसेस हुआ। तो लॉसेस कम है तो देखिए इसको कम से रिप्रेजेंट किए, कम थिकनेस इसका है, पावर उससे थोड़ा ज़्यादा है तो थोड़ा ज़्यादा दिखाएं, और हीट जो हमारा कन्वर्जन हुआ वो सबसे ज़्यादा है तो इसको ज़्यादा दिखाएं, और उन सबसे भी इस तीनों को मिलाकर जो सबसे ज़्यादा हमारा हुआ मेन एनर्जी वो हमारा नेचुरल गैस का है, तो वो इन तीनों के मोटाई से ज़्यादा है। ये आपको समझ में आ गया होगा। तो इसी तरीके के जो रिप्रेजेंटेशन करते हैं इसको हम लोग कहते हैं Energy Flow Diagram. तो इसमें क्या है कि हमको ये पता चल गया कि किधर हमारा जो एनर्जी का ट्रांसफॉर्मेशन किधर किधर हुआ, और साथ ही साथ हमें ये भी पता चल गया कि उसका वैल्यू, क्वांटिटेटिव वैल्यू, उसका जो एक्यूरेट वैल्यू है वो भी हमको यहाँ पर से पता चल गया। तो ये हमारा क्या बताता है, तो ये हमारा Energy Flow Diagram बताता है, जिसको कि आप आसानी से समझ सकते हैं डायग्राम के थ्रू कि क्या हमारा इसमें प्रोसेस हुआ है, क्या क्या हमारा इसमें काम हुआ है। ठीक है, कहता है कि दिस में इंक्लूड, इसमें क्या होता है, primary energy used as a raw fuel, primary energy हम यूज किए हैं रॉ फ्यूल के तरह में, to feed into a system, system में फीड करने के लिए ये हमारा सिस्टम है जिसमें कि हम ये रॉ एनर्जी को पुट किए हैं। एनर्जी सप्लाई कन्वर्जन और ट्रांसफॉर्मेशन, इसका आप देखिए कन्वर्जन हुआ, ट्रांसफॉर्मेशन हुआ, इसमें फिर हमारा लॉसेस हुआ, ये सब के सब हमारा जो है वो इसमें इंक्लूडेड होता है। एंड एनर्जी बीइंग यूज, और कितना एनर्जी का हम लोग यूटिलाइज किए वो भी हमारा इस पर पता चल जाता है। They are mostly present as Sankey diagram, इसको हम लोग जनरली जो प्रेजेंट करते हैं वो किसके थ्रू प्रेजेंट करते हैं, तो वो हम लोग करते हैं Sankey Diagram के थ्रू। Sankey Diagram क्या है, तो Sankey diagram is graphical illustration, ये graphical illustration of flow like energy, material और मनी। इसमें हम ये जरूरी नहीं है कि सिर्फ एनर्जी के लिए, हम चाहे तो इसमें मनी के लिए भी कर सकते हैं, मटेरियल के भी लिए कर सकते हैं कि कैसे कैसे मटेरियल का ट्रांसफॉर्मेशन हुआ, कैसे कैसे मटेरियल का डिस्ट्रीब्यूशन हुआ, एक तरह से कहिए किस किस सेक्टर में हम उसको बांटे हैं, या अगर कोई मनी है, रॉ कंप्लीट मनी है, उसको हम लोग कैसे कैसे बांटे हैं, उसको भी हम लोग चाहें तो Sankey Diagram से रिप्रेजेंट कर सकते हैं।
Where they can combine, जहां पर किसको कंबाइन कर सकते, combined, split and trace through a series of event stage. इसको हम लोग कंबाइंड फॉर्म में या स्प्लिटेड फॉर्म में हम लोग जो है वो एक सीरीज इवेंट के रूप में या स्टेज के रूप में हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर क्या है, नेचुरल गैस का, गैस का आप स्टेज देख रहे हैं। पहला स्टेज क्या था, तो पहला हमारा हीट था, दूसरा हमारा पावर सप्लाई और तीसरा हमारा लॉसेस था। तो इसको हम लोग स्टेज के रूप में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, साथ ही साथ उसके जो वैल्यू है, क्वांटिटेटिव वैल्यू है, उसके साथ उसको हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं। कहता है the width of each stream, हर एक स्ट्रीम का जो विड्थ है वो रिप्रेजेंट करता है अमाउंट ऑफ मटेरियल और एनर्जी इन द फ्लो. अगर मटेरियल के लिए बना रहे हैं तो मटेरियल को दिखाएगा और एनर्जी के लिए बना रहे हैं तो एनर्जी के लिए बताएगा। इसका जो थिकनेस है वो क्या बताएगा कि कितना अमाउंट में हमारा एनर्जी है या कितना अमाउंट में हमारा मटेरियल है। कहता है कि Sankey diagram which are typically used to visual energy transfer between the process are named after the Irishman Matthew H P R Sankey. ये इनका पूरा नाम है, जो जिन्होंने ये Sankey Diagram दिया था, उनका पहली बार जो डायग्राम दिया था उनका नाम है Irishman Matthew H P R Sankey. याद रहा तो याद रखिएगा, नहीं याद रहा तो कोई बड़ी बात नहीं है। Who use this type of diagram in publication of energy efficiency of steam engine. Steam engine के एनर्जी इफिशियंसी को रिप्रेजेंट किया था ग्राफिकल फॉर्म में, डायग्रामेटिकल फॉर्म में 1898 में। तो वो कौन रिप्रेजेंट किए थे, तो वो हमारा रिप्रेजेंट किए थे Irishman Matthew H P R Sankey. इसीलिए इस डायग्राम का नाम पड़ा Sankey Diagram. I think बहुत ही अच्छे से ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। कहता है कि Sankey diagram are ideal for visual representation energy balance. Sankey diagram क्या है, तो Sankey Diagram हमारा एक आइडियल डायग्राम है, मतलब एक कहिए कि बेहतर डायग्राम है, एक एक कहिए बहुत ही कम एरर वाला डायग्राम है और आसानी से समझने वाला डायग्राम है, जो कि हमारा रिप्रेजेंट करता है क्या, एनर्जी बैलेंस को। एनर्जी बैलेंस को ही तो ये रिप्रेजेंट कर रहा है, एनर्जी का फ्लो मतलब दिखा रहा है, मतलब एनर्जी को बैलेंस्ड फॉर्म में आपको दिखा रहा है कि कहाँ कहाँ एनर्जी का हमारा ट्रांसफॉर्मेशन हुआ, कहाँ कहाँ पर कितना एनर्जी का यूटिलिटी हुआ, ये सब हमको इससे पता चल जाता है। कहता है this is because energy balance represent the contribution of flow of various energy commodities commodities. मतलब कहता है कि ये क्या करता है, this is because an energy balance, energy balance represent करता है the contribution of flow of various energy commodities. Energy का जो अलग अलग एनर्जी है उसको फ्लो को ये रिप्रेजेंट करने का काम करता है। हमारा क्या क्या एनर्जी के फॉर्म में हो सकता है, फ्यूल हो सकता है, हीट हो सकता है, इलेक्ट्रिसिटी हो सकता है। Energy carries in marketable form, जो कि मार्केटेबल फॉर्म में हो, into the different sector of the economy. और जो मार्केटेबल फॉर्म में हमारा एनर्जी है उसको हम लोग अलग अलग सेक्टर इकोनॉमी के फॉर्म में हम उसको कर सकते हैं। जैसे पहला हमारा हो गया सप्लाई, फिर हमारा हो गया ट्रांसफॉर्मेशन और हमारा कंजम्पशन। सबसे पहले क्या हुआ, आप पहले सबसे पहले क्या होगा, एनर्जी में आप जनरेट करिएगा, फिर उसको क्या करिएगा, ट्रांसमिट करिएगा, फिर उसको आप क्या करिएगा, मतलब उसको आप कंज्यूमर तक पहुंचाइएगा, तो डिस्ट्रीब्यूट करिएगा, और वहां पर से आपका इकोनॉमी उसी वे में आपका जनरेट होते चला आएगा।
ओवरऑल अगर ये समझे तो ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इसका एक हम एक्चुअल फिगर को लिए हैं। यहाँ पर क्या है, फ्यूल ऑयल है, अगर चाहे तो आप कुछ भी कोल रख सकते हैं। कोल को यहाँ पर जलाएं, हमारा इतना एनर्जी मिला, हंड्रेड परसेंट एनर्जी हमारा कितना मिला, दो सौ चौहत्तर पॉइंट फोर एट एनर्जी मिला। इसमें से ये एनर्जी हमारा बॉयलर में, बॉयलर में जो हमारा पानी होगा उसको ये क्या करेगा, तो गर्म करने का काम करेगा। पानी को जो गर्म किया तो जो हमारा स्टीम का कन्वर्जन हुआ वो हमारा कितना हुआ, तो वो हमारा हुआ दो सौ छियालीस पॉइंट वन। ये कितना है, दो सौ चौहत्तर पॉइंट अड़तालीस, इसमें हमारा जो कन्वर्जन हुआ वो कितना हुआ, दो सौ छियालीस पॉइंट वन, ठीक है। बाद बाकी हमारा क्या होगा, लॉसेस में जाएगा। देखिए इसको अब एड ऑन करिएगा, लॉसेस हमारा कितना गया, तो जनरल लॉसेस जो हमारा है वो बारह पॉइंट फोर नाइन गया है, और हमारा फ्लू गैसेस के द्वारा जो लॉसेस हुआ वो पंद्रह पॉइंट एट नाइन हुआ। मतलब अगर आप ये टर्म, ये टर्म और ये टर्म, ये तीनों को आप जोड़िएगा तो आपका ये टोटल एनर्जी मिल जाएगा, ठीक है। अब ये जो स्टीम है दो सौ छियालीस पॉइंट वन, ये हमारा वो स्टीम टरबाइन पर जाएगा। स्टीम टरबाइन पर जाएगा तो आपको भी पता है कि टोटल स्टीम का यूटिलाइज तो टरबाइन करता नहीं है, तो इससे जो हमारा इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन हुआ वो हमारा कितना हुआ, तो इकहत्तर पॉइंट छः हुआ है। कितना ऑलरेडी दो सौ छियालीस पॉइंट वन है, two forty six point one overall हमारा एनर्जी है। उसमें से सिर्फ इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो हमको मिला वो इकहत्तर पॉइंट छः मिला। उसके बाद ये स्टीम को हम लोग कंडेंस करेंगे, जहां पर कि हमारा टोटल एनर्जी जो दिखता है वो कितना दिखता है, तो one seventy one point five three. इसको जब आप एड ऑन करिएगा तो आपका एक्यूरेट वैल्यू यहाँ पर मिल जाएगा, ये वैल्यू आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ इसके बीच में भी हमारा ये कन्वर्जन हो रहा है तो यहाँ पर भी हमारा लॉसेस होगा, तो वो लॉसेस हमारा टू पॉइंट नाइन सेवन है। मतलब ये टर्म, ये मतलब ये टर्म अगर इतना आपको लाना है तो ये, ये और ये, ये तीनों को आप एड ऑन करिएगा तो आपका ये वैल्यू आपका मिल जाएगा। तो ये आपको क्या पता चला, इस डायग्राम के थ्रू आपको कंप्लीट पता चल गया कि कितना एनर्जी निकला, उसका पहला ट्रांसफॉर्मेशन में कितना कन्वर्जन हुआ, दूसरे ट्रांसफॉर्मेशन में कितना कन्वर्जन, कितना अमाउंट उसका हमको मिला। इसका थिकनेस भी आपको दिखा रहा है, ये एनर्जी का लेवल ज़्यादा है, थिकनेस ज़्यादा है, एनर्जी लेवल कम है तो इसका थिकनेस कम है। यहाँ पर देखिए एनर्जी लेवल सबसे ज़्यादा है तो थिकनेस ज़्यादा है, यहाँ पर उससे भी ज़्यादा है तो एनर्जी लेवल का थिकनेस जो है वो सबसे ज़्यादा है। मतलब जितना क्वांटिटेटिव वैल्यू, मतलब उसका जो न्यूमेरिकल वैल्यू जितना ज़्यादा होगा उतना मोटा वो रिप्रेजेंट किया जाता है। तो ये था हमारा Sankey Diagram. आई थिंक आपको Sankey Diagram के बारे में एग्जाम में पूछेगा तो आप अच्छे से इसको डिफाइन कर सकते हैं, और डिफाइन करके आप एग्जाम में जनरली ये फिगर बताइएगा तो आपको ज़्यादा बेनिफिट होगा, ये फिगर, ठीक है। तो ये फिगर ही आपको एग्जाम में बनाना है, बहुत अच्छे से आप इसको डिस्क्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में एक नए कंटेंट के साथ, एक नए जोश के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।